हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टू एंजल गार्डन कैसे हैं आप सब होप करती हूं बहुत अच्छा से होंगे और सेफ होंगे आज मैं बात करने वाली हूं नाख चमपा फ्लार प्रांट के बारे में तो पूरा वीडियो दिखेगा अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक श है और समर्क बैस्ट फ्रावर प्लांट रोव देखर है वाइभी एड है और लेका ओल स्टी को अपने आप टेंगे क्रेंडज और सेभिडों प्लान कहीं प्रेंस व要डिए वरांट प्समर्स के प्लावर जाए ते विक तुच्च में निकल चुके हैं तो अब ये शडिक दूसरा मैं दिखा रही हूं यह ब्रांच निकल चुके हैं टॉप पे ही इनके स्टीक आते हैं और जब तक यह स्टीक अपने आप ही ना गिर जाए प्लांट से तक तक आप इस स्टीक को काटिएगा नहीं या फिर पिंचिंग करके हाटाईएगा नहीं और मैंने इस मैं वहीं लगा सकते हैं इस प्लांट को मैंने कई सारे प्लांट एक ही पॉल में लाइव हैं जैसे हमारी चंपा प्लांट पूरी दिन अगर इन्हें शेट में रखेंगे तो इनकी लेट्स तो बहुत ही प्यारे हैं प्लांट टीक जाएंगे पर इनमें फूल नहीं आते हैं तो इन्हें पूरे दिन की धूक में रखें पालगे पानी नहीं ठेरनी चाहिए अगर पानी ठेरेंगे तो इनके जो रूट्स होते हैं जड़े होते हैं तो फ्लांट खराब हो जाते हैं लगाएं और फेटिलाजर करने के लिए फ्लाबरिंग होने लगते हैं तो इनके झालत पर जाते हैं और थे लएं के लिय便 होते हैं अज अब देखने में इंके तो लेयर हो गई है तब zealten करें कंडो की जो जो उपर की लेयर मितल होती है हलकी से शूप गई हो तभी आप इनको पानी दें ओबर वाटिंग करने से इनके जो रूट्स होते हैं तो अगल जाते हैं तो आपके प्लांट बहुत ही वुशी हो जाएंगे जब सभी ब्रांचेस में फूल आएंगे तो आप के गार्डिन बहुत ही खुब्सूरत लगेंगे तो सर्दियों में इनकी कटिंग आप कर दें तो गर्मी आते आते ये प्लांट आपके घने हो जाएंगे और इंसेक्ट की बात करूते फ्रेंसिन में मिली बग्स भी लगते हैं और भी बहुत सारे कीड़े होते हैं जो पत्तियों खाते हैं तो कीड़ों के लिए आप नीम ओयल का इस्प्रे करते रहेंगे हर 15 दिन पे तो जितने भी कीड़े लगे रहते हैं वो सभी हट चाते हैं तो मैं हर 15 दिन पे नीम ओयल का इस्प्रे करती हूं सभी प्लांट पे तो आप भी करते रहें इस प्लांट की बहुत जादा खात की भी जोरत नहीं पड़ती है बस आप समर में इनको खाते सकते हैं विंटर में विल्कुल ही खाते इनको नहीं देंगे तो भी आपके प्लांट बहुत अच्छे से बने रहेंगे और इनके जो flowers होता है फ्रेंस तीन चार दिनों तक प्लांट पीर ही ठीक हदु है तो भेधी खुबसुरत यह ios pasture प्लांट है तो होप करती हूं वीडियो पसंद आया हो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर कीजेगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बाजू में बेल आकन है उसे भी प्रेस कर लिजेगा फिर मिलती to जो जखवारां